हेलो गाइस, कैसे हो? तो दोस्तों बहुत सारे वर्कर को दोस्तों एयरपोर्ट पर अचानक फ़ाइन आ जा रहा है। प्रॉपर एक्सप्लेन करने वाला हूँ, दो तीन मिनट का वीडियो है, लास्ट से देखना ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके, क्योंकि वर्कर से रिलेटेड जो भी अपडेट आता है, जो भी न्यूज़ आता है, मैं अपने चैनल पर आपके लिए डालते रहता हूँ। तो चलिए स्टार्ट करता हूँ, बताता हूँ अपडेट क्या। अपडेट ये है दोस्तों कि यहाँ पे कोविड में बहुत सारे भाई लोग, शायद बहुत सारे लोग विदाउट मास्क का या फिर रोड क्रॉसिंग का या फिर क्या किया, अपने एक सिम अपने आईडी के लेके दूसरे को सिम दे दिया। तो उसमें क्या हुआ कि दोस्तों वो लोग क्या किया कि नेट जो बिल वाला नेट है वो चालू कर लिया। इस तरह का बहुत सारे मामले आए हैं और एयरपोर्ट पर जाने के बाद पता चल रहा है कि ये भाई के ऊपर, किसी के ऊपर दो हज़ार दरम, किसी के पास एक हज़ार दरम या चार सौ पाँच सौ दरम, इस तरह का फ़ाइन है। अगर आप अंदर एंट्री कर लेते हो और आपको आपके पास एक रुपये नहीं है और आपके ऊपर फ़ाइन आ जाता है तो आप क्या करोगे? उस कंडीशन में आप परेशान हो जाओगे, क्योंकि जब तक नहीं यहाँ पे फ़ाइन पे करोगे आप ट्रैवल नहीं कर सकते हो। आपके पास दो तीन घंटा का टाइम होता है एयरपोर्ट में, आप तो खुद परेशान होते हो कि हमारा लगेज ज़्यादा ना हो जाए, हमें कुछ ज़्यादा कोई प्रॉब्लम ना हो जाए। जब तक नहीं आपका बोर्डिंग और जब तक नहीं इमिग्रेशन क्लियर होता है हमारा डॉट लगा रहता है। तो दोस्तों मेरा जो सजेशन है, क्योंकि मैं जैसा बताया बहुत सारे लोगों के साथ इस तरह का अचानक फ़ाइन है, आपको कुछ पता ही नहीं है। जैसे एयरपोर्ट में जाते हो, जैसे आपका पासपोर्ट स्कैन करते हो तो आवाज़ आता है टू टू, आपको जो एयरपोर्ट अथॉरिटी सिक्योरिटी लोग आता है, फिर आपको पासपोर्ट नंबर डालता है तो पता चलता है कि आपके ये पे आईडी पे, इमरात आईडी पे आपको फ़ाइन है इतना। अब उतना फ़ाइन दो या अपना घर से मंगाओ या आपके दोस्त से मंगाओ, बहुत सारा मामला हो जाता है। तो मेरा जो सजेशन है दोस्तों, आप ट्रैवल करने से पहले कोई भी टाइपिंग सेंटर में चल जाओ, ऑनलाइन भी आप फ़ाइन चेक कर सकते हो जिसको पता है, ठीक है। आप ऑनलाइन फ़ाइन चेक ऐसा करके लिखो गूगल में यूएई ऑनलाइन फ़ाइन चेक, तो वो लोग आपको अच्छे तरीके से आप चेक कर सकते हो, जिस जिनको मालूम है। जिसको नहीं मालूम है उसको क्या करना है दोस्तों, आप जगह जगह यहाँ पे टाइपिंग सेंटर बना हुआ होता है। शायद ये सब चीज़ आपको अटपटा सा लगे कि नहीं नहीं मेरा तो कुछ फ़ाइन नहीं था, मेरा तो कुछ प्रॉब्लम नहीं हुआ, बट जिसके साथ होता है उसको ये दर्द पता होता है। आप जिसके साथ ये चीज़ घटना घटा है उनको पूछिए कि ये दर्द और वो टेंशन क्या होता है। इसलिए मेरा जो सजेशन है दोस्तों, लोगों के बात को छोड़ो, आप कोई भी टाइपिंग सेंटर में जाओ, पाँच दरम दस दरम, नहीं तो बहुत सारे लोग तो फ्री में ही चेक कर देंगे। बहुत सारा टाइपिंग सेंटर शायद दस दरम ले और बोले कि हाँ ये जो आप जाकर बोलो कि ये मेरा आईडी थोड़ा आप चेक करो क्योंकि आप छुट्टी जाने वाले हो या कैंसिल जाने वाले हो, ये मेरा आईडी में देख लो क्या मेरे ऊपर कोई फ़ाइन तो नहीं है। वो लोग देख कर क्लियर कर दे, क्योंकि यहाँ अगर आपको एयरपोर्ट के बाहर ही पता चल जाए तो आप उसे निपट सकते हो, बट दोस्तों अंदर जाने के बाद आप कैसे निपटोगे, आप परेशान हो जाओगे। इसलिए मेरा ये सजेशन है। शायद ये वीडियो आपको अच्छा लगे या ना लगे, लेकिन मेरा जो कर्तव्य है वो मैं आप लोगों को गाइड करते रहता हूँ। ये कुछ जानकारी था, मैं सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूँ। मिलता हूँ नए अपडेट के साथ, नई जानकारी के साथ। जब तक जय।